SBS करना चाहिए या Labor Agreement करना चाहिए Usually यह Question बहुत ही Confusing है कि SBS اور Labor Agreement में फर्ट क्या है में तो कि जो अगर हमें SBS करना है तो हमें पता चले कि SBS ऐसे करना है या Labor Agreement करना है तो पता चले कि Labor Agreement करना है तो मैं आपको आठ समझाता हूँ Labor Agreement और SBS के बीच में difference क्या होता है Usually अगर कोई employer किसी को sponsor करना चाहता है तो उसको दो pathway में sponsor कर सकता है एक होता है SBS pathway, दूसरा होता है labor agreement pathway SBS pathway की बात करते हैं अगर आप SBS pathway में जा रहे हो तो आपके employee का occupation, जो occupation list है उस occupation list में होना चाहिए For example, 482 का या 494 का जो list है उसमें होना चाहिए लेकिन अगर आपके employee का occupation SBS के list में नहीं है तब जाके आपको उनके लिए dama करना पड़ेगा For example, truck driver Truck driver का जो occupation है, ये SBS के list में नहीं है इसलिए जो उनको sponsor करना चाहते हैं उन सभी इस companies को dama या labor agreement करना पड़ेगा जब तब जाके ये truck drivers को sponsor कर पाएंगे So, SBS और labor agreement में main फर्क ये है कि वैसे दोनों में equality भी है कि SBS भी 5 साल valid होता है और labor agreement भी 5 साल valid होता है लेकिन main difference ये है कि SBS जब आप करते हो तो आपको SBS में कोई seats नहीं मिलते है Right, कि आपको इतने seats आप guaranteed sponsor कर पाओगे लेकिन जब labor agreement आपका अप्रूव होता है या dama अप्रूव होता है तो उसमें आपको 5 साल के अंदर आप पहले साल में कितने seats दूसरे साल में कितने seats तीसरे साल में कितने seats ऐसे हर एक साल के आपको seats मिलते है और that's how you can sponsor So yes, it is very informative video जो लोग labor agreement और SBS में फर्क नहीं जानते थे I hope कि आपको भी पता चल गया होगा कि labor agreement एक अलग exercise है और SBS एक अलग exercise है दोनों का process भी अलग है लॉजमेंट भी अलग है और उनका processing center भी अलग अलग है So please अगर आप labor agreement या SBS अप्लाइ करना चाहते हो तो मेरा contact की जिएगा मेरा रामने कुनाल नायक I am a registered migration agent from Growmore Immigration And ऐसे ही informative videos के लिए Please like and subscribe to our channel And I will see you in the next video